हेलो दोस्तों, मैं हूं shreeshail और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल इट मैटर्स में। अभी आप सब लोग को लग रहा होगा कि Banknifty में bullish ट्रेंड शुरू हुआ है, तो इसका आंसर है नहीं। तो अब आप मुझे पूछेंगे तो इतना Banknifty बढ़ने के बाद भी Banknifty में अप ट्रेंड क्यों नहीं शुरू हुआ है और वो कब होगा, और इस कंफ्यूजन में तो हम ट्रेड ले तो ले कहाँ पर। अब इसका एग्जैक्ट सॉल्यूशन मेरे पास है और वो मैं आगे आपके साथ शेयर भी करने वाला हूँ। पहले अगर आप सभी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। अब दोस्तों मैं अपने हर एक वीडियो में आपसे ये बात ज़रूर कहता हूँ कि मार्केट सीखना बच्चों का खेल है। बस आपको हमारी वीडियो को हर रोज़ बिना स्किप करें आखिर तक देखना होगा। अगर दोस्तों कल आपने बिग ट्रेड्स ट्रेडर्स फार्मूला वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो वो वीडियो देखिए। उस वीडियो को देखकर आपको ये पता चलेगा कि मार्केट सिर्फ और सिर्फ रेड और ग्रीन कैंडल्स का एक गेम है। गेम, जी हाँ दोस्तों, गेम। अब आपको इस गेम को सिर्फ और सिर्फ देखना है और इसे सीरियसली गेम की तरह खेलना है। मैंने आपसे पहले ही बोला था कि मार्केट चाहे कैसी भी ओपन हो, आपका एनालिसिस काम करे या फिर ना करे, आपका साइकोलॉजी काम करे या फिर ना करे, या फिर आपके ऑप्शन चेन का डाटा भी काम करे या फिर ना करे, पर सबसे ज़्यादा काम करेगा डिमांड एंड सप्लाई का नॉलेज। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको डीप में डिमांड और सप्लाई के बारे में नॉलेज हो तो मैं 101% यहाँ पे गारंटी देता हूँ कि आपको कभी भी लॉस नहीं होगा, नॉट अ सिंगल डे। पर आपको लगे हो आप सभी कुछ भी दिमाग में इकट्ठा करके ट्रेडिंग को डिफिकल्ट बनाने में। ट्रेडिंग बच्चों का खेल है दोस्तों। जैसे ही इस चैनल पे 200 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए, उस दिन से आप परफेक्ट ट्रेडर बनना शुरू हो गए। फिर आपको कोई नहीं हरा सकता, कोई भी नहीं हरा सकता। अपनी एनर्जी और पैसा इधर उधर मत खर्च करो। अगर अभी तक इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और तुरंत आपको समझाता हूं कि आज Banknifty में क्या हुआ। देखिए दोस्तों, जैसे मैंने कल की वीडियो में समझाया है कि डिमांड यहाँ पे बनती गई, और सप्लाई कम दिखता हो गया, ठीक है। तो अब हम वन मिनट के कैंडल्स पे आएंगे और आपको यहाँ पे समझाऊंगा। देखिए पहली कैंडल सप्लाई वाली बनी, लेकिन बाद में डिमांड ही बन रही है और सप्लाई की कैंडल छोटी-छोटी बनती जा रही है, और इस हिसाब से हमें यहाँ पर दिख रहा है कि यहाँ पे डिमांड ही है। तो आप तुरंत से यहाँ पे एंट्री लेंगे और यहाँ पे कहीं भी 25 पॉइंट आपके बन ही जाएंगे दोस्तों। देखिए जिस दिन डिमांड ज़्यादा होती है उस दिन डिमांड के साइड पे जाना है और जिस दिन सप्लाई ज़्यादा होती है उस दिन सप्लाई के साइड पे जाना होता है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे आज साइकोलॉजी नहीं काम की, कभी कभार इस तरीके से होता है, लेकिन यहाँ पे डिमांड आपको दिखाई दे रही है। देखिए इस ग्रीन कैंडल के बाद यहाँ पे एक रेड कैंडल बनी और यहाँ पे एक दोजी बना, उसके बाद जो ग्रीन कैंडल्स बनती गई है अगर उसमें आप कहीं भी एंट्री ले लेते तो आपके 25 पॉइंट यहाँ पे बन जाते दोस्तों, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पे हम देखेंगे कि कल क्या हो सकता है। कल क्या हो सकता है यहाँ पे मैं आपको तुरंत समझाऊंगा, वीडियो शॉर्ट बनाएंगे क्योंकि आपको दिक्कत ना हो समझने के लिए कि किस तरीके से यहाँ पे bank Nifty और निफ्टी काम करता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अब हमारे लिए जो बनेगा सपोर्ट और रेजिस्टेंस यहाँ पे पहले निकाल लेंगे हम, ठीक है। तो हमारे लिए रेजिस्टेंस बना जहाँ से मार्केट घूमी है वो यहाँ पे, और यहाँ पे हमारा बन गया सपोर्ट। अगर कल, कल के दिन bank Nifty कंटिन्यू अपनी रैली ऊपर की तरफ दिखता है, 42,800 के ऊपर जाकर सस्टेन करता है तो आपको बहुत ज़्यादा ऊपर की रैली दिखाई देगी। अगर नीचे की तरफ आएगा 41,000, जो कि इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी नीचे की तरफ आया 41,700 के नीचे आके अगर वहाँ पे सस्टेन करता है तो आपको नीचे की रैली दिखाई देगी। अब पुल बैक के बारे में बताऊं, पुल बैक भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इस पुल बैक को ब्रेक करके नीचे आएगा तो आपको बहुत ज़्यादा नीचे की रैली दिखाई दे सकती है। ये तो हो गया कल के लिए, ये तो बहुत ही सिंपल एनालिसिस है दोस्तों, लेकिन आपको सिर्फ डिमांड और सप्लाई की कैंडल्स के हिसाब से ही ट्रेड लेना होगा, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए दोस्तों, अब वीडियो की शुरुआत में मैंने आपसे एक सॉल्यूशन के बारे में बताया था। जी हाँ, वही एग्जैक्ट लेवल, अगर इस लेवल के ऊपर bank Nifty सस्टेन करेगा, देखिए लॉन्ग टर्म में वन डे में बोल रहा हूँ आपको, ठीक है, अगर इस लेवल के ऊपर bank Nifty सस्टेन करेगा तो bank Nifty में स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पे जो डाउन ट्रेंड शुरू हुआ है वो खत्म होगा और वो लेवल है 43,250। लेकिन अगर bank Nifty 43,250 के नीचे ही रहता है तो आपको फिर एक बार डाउन ट्रेंड ही कंटिन्यू होता देखने को मिलेगा। तो ज़्यादा खुश ना होइए क्योंकि, क्योंकि अभी भी bank Nifty में डाउन ट्रेंड ही शुरू है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए और आज के इस नॉलेज के साथ कल bank Nifty में ट्रेड कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह के अच्छे वीडियो के साथ आपसे जल्दी मुलाकात होगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much. Bye bye दोस्तों।